Good morning to all of you. Welcome to the complete medical solution. आज का हमारा टॉपिक है Hydrocele. आज हमारी मॉर्निंग क्लास है और फर्स्ट टॉपिक उसमें ले रहे हैं हम Hydrocele. देखो Hydrocele क्या होता है। Hydrocele एक तो देखो ये Hydrocele का मतलब एक तरीके से आप जान लीजिए कौन सी समस्या होती है, क्या डिजीज होती है जिसमें जो टेस्टिस होता है, क्या बोलते हैं अंडकोश, उसके बाहरी आवरण में क्या मतलब उसके बाहरी लेयर में पानी भर जाता है, ठीक है, फ्लूइड भर जाता है, जिससे क्या होता है जो टेस्टिस होता है उसका साइज बड़ा हो जाता है। देखो ये नॉर्मल है, नॉर्मल है, इसमें देखो टेस्टिस है और हाँ स्टम है, बिल्कुल नॉर्मल है। उसके बाद ये नॉन कम्युनिकेटिंग Hydrocele है। नॉन कम्युनिकेटिंग में देखो ये जो हमारा टेस्टिस का एक तरफ का साइज है वो क्या हो गया, बड़ा हो गया, क्या हो गया उसमें फ्लूइड भर गया है, ठीक है। और एक होता है कम्युनिकेटिंग Hydrocele, टू टाइप से होता है, नॉन कम्युनिकेटिंग और कम्युनिकेटिंग। अब ये क्या डिफरेंस होता है तो इसका हम आगे क्लास जो चल रहा है उसमें हम आपको बताएँगे। इसमें आप ये जान लीजिए इसमें क्या होता है कि मतलब इसकी जो अपर लेयर, बाहरी लेयर होती है उसमें फ्लूइड या पानी वगैरह भर जाता है, जिससे क्या होता है इसका साइज बढ़ जाता है। अगर इसका साइज ज़्यादा डेवलपमेंट हो जाता है, ज़्यादा बड़ा हो जाता है, जैसे मान लीजिए नारियल टाइप का हो गया, नारियल के आकार का हो गया, तो क्या होता है बहुत सारी दिक्कतें वगैरह आती हैं, ठीक है। Hydrocele, अब हम बात करते हैं Hydrocele. Hydrocele आपको बताइए क्या है इसमें, मतलब जो साइज होता है बहुत ही बड़ा हो जाएगा, जैसे ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो आपको बहुत सारी दिक्कतें होने लगेंगी, ठीक है। फैमिली प्रॉब्लम में मतलब काफ़ी दिक्कतें होंगी आपको, वो सब आज हम आपको इस टॉपिक में बताएँगे, ठीक है। Hydrocele, Hydrocele में देखो ये सबसे पहले क्या है, पेंड्यूनल कैविटी, ठीक है। Second is vas deferens, obtained process vaginalis है, और ये हमारा क्या है पेनिस, ठीक है। उसके बाद ये लेयर है एपिडर्मिस लेयर, एपिडर्मिस है नॉन कम्युनिकेटिंग Hydrocele, ठीक है, ये नॉन कम्युनिकेटिंग Hydrocele हो गया, टेस्टिस और सेप्टम। ये तो हो गया इसकी जो क्रिया है उसकी। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं डेफिनेशन की। तो डेफिनेशन अभी आपको नॉर्मली हम आपको बता चुका हैं। Hydrocele is a collection of fluid around one or both testicles are cause swelling और स्क्रोटम और गोइंग एरिया। इसमें क्या होता है, कलेक्शन ऑफ फ्लूइड, जो भी मतलब फ्लूइड होता है वो कलेक्ट हो जाता है एक जगह पे, ठीक है। टेस्टिस में क्या होगा, फ्लूइड का कलेक्शन हो जाएगा, जिससे क्या होता है मतलब ये एक तरफ भी हो सकता है, टेस्टिस टू टेस्टिस होते हैं उसमें वन साइड भी हो सकता है फ्लूइड स्टोर और दोनों साइड भी हो सकता है, वन और both testicle. And cause swelling, फिर ये क्या करेगा, स्वेलिंग हो, मतलब सूजन टाइप की आ जाएगी, इसका साइज जो होता है साइज काफी बड़ा हो जाएगा, नारियल के आकार तक का हो सकता है साइज, ठीक है।
It commonly occurs in men older than forty years. ये किसमें, ये मतलब मेन में होता है। जो टेस्ट देखो, जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अभी क्लास नहीं हुई है, लेकिन होगी तो हम आपको बताएंगे उसमें और डीपली। ये क्या होता है, मतलब टेस्टिस क्या होता है, मेल में होता है। तो ये जो डिजीज है ये ओनली मेल में होगी हाइड्रोसील, क्योंकि टेस्टिस मेल में होता है और ये क्या होता है कि टेस्टिस में इसका फ्लूइड भर जाता है। तो ये जो डिजीज होती है वो ओनली मेल में होगी। It commonly occurs in male older than forty years. और ये ज़्यादातर क्या होती है कि मतलब जो चालीस साल के समथिंग हो जाते हैं उससे ज़्यादा, तब ये कंडीशन ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। Types, next one is types of hydrocele. अब हम बात करते हैं हाइड्रोसील के प्रकार। हाइड्रोसील में हमारा क्या है, नॉन कम्युनिकेशन है और सेकंड इज कम्युनिकेशन, ठीक है। टू टाइप्स हो गया, कौन कौन सा हो गया, नॉन कम्युनिकेशन एंड कम्युनिकेशन। जैसे मान लीजिए कहीं पे कोई टॉपिक आता है या क्वेश्चन आता है कि types of hydrocele one two three four करके आता है, तब तो आप बता दोगे टू। और जैसे कोई नाम पूछ लेता है कि टाइप्स ऑफ हाइड्रोसील नेम आपको बताना पड़े तो उसमें आप क्या बताओगे, नॉन कम्युनिकेशन हाइड्रोसील और second is communication hydrocele. These are two types of hydrocele. अब आपको बताते हैं नॉन कम्युनिकेशन और कम्युनिकेटिंग, ठीक है, इसमें क्या डिफरेंस होता है। Non communicate non communicating hydrocele occurs when the sac closes but your body does not absorb the fluid. The remaining fluid is typically absorbed into the body within a year. देखा कम्युनिके ये क्या हो गया, नॉन कम्युनिकेटिंग। नॉन कम्युनिकेटिंग क्या होता है, ये मतलब जन्म से ही हो सकता, हो सकता है ये जन्म से हो, लेकिन क्या होता है मतलब ये ट्वेल्व मंथ या वन ईयर के समथिंग में ये क्या होता है मतलब खुद से ठीक हो जाएगा। इसका अगर आप जैसे ट्रीटमेंट वगैरह भी नहीं ले रहे हैं तो ये आप हो सकता है खुद से ठीक हो जाए। कौन सा, नॉन कम्युनिकेटिंग, ठीक है। विद इन ए ईयर मतलब एक साल बारह महीने मतलब वही सब हो सकता है उसमें ठीक हो जाएगा। ये आपका कौन सा रहेगा, non communicating hydrocele. Second is communicating. Communicating communicating hydrocele की बात करते हैं तो इसमें क्या रहता है, a communicating hydrocele occurs when the sac surrounding your testicles does not close all the way, this allow fluid to flow in and out. Communicate communicating कब होता है, जब जो हमारा टेस्टिस होता है उसकी थैली क्या होती है, पूर्ण रूप से बंद नहीं होती है, जिसके क्या होता है, जिसके कारण क्या होता है, जो पदार्थ होता है वो अंडकोश की थैली में प्रवेश कर लेता है, ठीक है। ये हमारा कौन सा होता है, कम्युनिकेटिंग, ठीक है। नॉन कम्युनिकेटिंग में हमारा क्या हुआ, तो वो एक साल के अंदर हो सकता है ठीक हो जाए, वो हो सकता है जन्म से हो, और कम्युनिकेटिंग में अलग डिफरेंस होता है। अब बात करते हैं हम एटियोलॉजी की। उसमें क्या होता है, causes of hydrocele is unknown, मतलब किसी भी तरीके से हो सकता है cause. Inflammation of infection of the epididymis और टेस्टिकल्स, इसमें क्या मतलब इन्फ्लामेशन हो सकता है या इन्फेक्शन किसमें, एपिडिडाइमिस और टेस्टिस में।
In rare cases may be caused by cancer of testicle और लेफ्ट किडनी, मतलब रेयर कंडीशन में क्या हो सकता है, हो सकता है कैंसर भी कॉज कर जाए, ठीक है, या हो सकता है लेफ्ट किडनी में प्रॉब्लम हो जाए, ये रेयर कंडीशन में है, ठीक है। Hydrocele डिपेंड करता है कि जो बॉडी में, जो हमारे टेस्टिस में फ्लूइड का स्टोर हुआ है वो कितना हो गया है, ठीक है। बहुत ही मतलब ज़्यादातर हो हो, हो सकता है नारियल तक के आकार तक का हो जाए, मतलब, और रेयर कंडीशन में हो सकता है कि कैंसर भी कॉज कर जाए, ठीक है, कैंसर हो सकता है या लेफ्ट किडनी वगैरह में और भी दिक्कत हो सकती है। Man over the age of forty, मतलब ये देखो हो सकता है रेयर कंडीशन में ही है कि चालीस साल से कम में हो, लेकिन ज़्यादातर इसके जो भी केसेस आए हैं वो over the age of forty, चालीस साल से ऊपर की एज में ये ज़्यादा केसेस होते हैं, ठीक है, Hydrocele के। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की। इसमें क्या होता है, स्वेलिंग ऑफ स्क्रेटम, स्क्रेटम पे क्या आएगी, स्वेलिंग आ जाएगी, ठीक है। पेन समटाइम्स, मतलब दर्द, जब आपके फ्लूइड वगैरह ओवर स्टोर हो रहा है तो ये नॉर्मली सी बात है कि आपके दर्द तो होगा ही। पेन समटाइम मतलब कभी कभी दर्द होगा आपका। रेडनेस ऑफ स्क्रेटम, स्क्रेटम पे क्या होगी कि रेडनेस होगी, ठीक है। Feeling of pressure at base of penis present, ठीक है, एक तरीके से प्रेशर दबाव टाइप का लगेगा, ठीक है, बेस ऑफ पेनिस प्रेजेंट, वहां पे क्या लगेगा, एकदम ये लगेगा कि प्रेशर टाइप का लग रहा हो। टेस्टिकुलर टॉर्शन और क्या है, इनफर्टिलिटी, क्योंकि जब अगर टेस्टिस में ओवरफ्लो हो रहा है तो इनफर्टिलिटी के भी चांस रहते हैं, ठीक है। ये हमारा क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन हो गया किसका, Hydrocele का। नेक्स्ट हम बात कर, बात करते हैं डायग्नोस्टिक एवेल्युएशन की। डायग्नोस्टिक एवेल्यूशन में हमारा सबसे पहले रहता है हिस्ट्री टेकिंग। हिस्ट्री लेंगे कि मतलब क्या केस, क्या कंडीशन रही है, किस वजह से ये सब हुआ है। फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, ट्रांसइल्यूमिनेशन। उसमें क्या होता है, it is a test use to identify abnormalities is an organ और body cavity. The test is performed in a dark room with a bright light shine at specific body part to see the structure beneath the skin. ये क्या करेंगे, मतलब डार्क रूम में एकदम ब्राइट लाइट से फिर इसका क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, जो टेस्ट करेंगे। Ultrasound of scrotum done to rule out present of fluid, मतलब अल्ट्रासाउंड करेंगे उससे आइडेंटिफाई करेंगे क्या फ्लूइड वगैरह स्टोर है, क्या कितना है। Blood test done to rule out infection, मतलब जो भी ब्लड टेस्ट रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन रहेगा तो उसको हम करेंगे। ट्रांसुलेशन, ये देखो ये इस तरीके से, ये हमारा टेस्टिस का क्या, ये Hydrocele की कंडीशन हो जाती है, ठीक है, मतलब ओवर हो जाता है, जो फ्लूइड होता है वो ओवर स्टोर हो जाता है, ट्रांसुलेशन हो गया। उसके बाद then हम बात करते हैं ट्रीटमेंट का। ट्रीटमेंट क्या रहता है, देखो जैसे कोई भी डिजीज है तो उसका कोई ना कोई ट्रीटमेंट ऐसा होता है कि जिससे हो सकता है वो कवर हो। तो ट्रीटमेंट में क्या रहता है, सर्जरी।
सर्जरी, ठीक है। और ये सर्जरी कब कराना पड़ेगा? जब मतलब कम्युनिकेटिंग कंडीशन होगी। नॉन कम्युनिकेटिंग में क्या होता है, हो सकता है कि मतलब एक साल के अंदर ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट अगर जब कम्युनिकेटिंग कंडीशन होती है तो इसमें क्या होता है, मतलब ओवरफ्लो हो जाता है और ये ठीक नहीं होता है, इसके चांस कम रहते हैं, तो फिर इसके लिए हम क्या कराते हैं, सर्जरी कराते हैं, ठीक है। तो उसकी बात करते हैं surgery. If your new infant has hydrocele it will be probably go away on its own in about a year. If your child's hydrocele does not go away on its own or becomes very large, he might need surgery by a urologist. देखो इसकी जो भी सर्जरी वगैरह होगी वो किसके थ्रू, यूरोलॉजिस्ट जो होता है यूरो, उसके थ्रू इसकी सर्जरी कराएंगे। निडल एस्पायरेशन, जो निडल एस्पायरेशन करते हैं, ठीक है। और क्या कहते हैं, स्क्लेरोथेरेपी डन रिड्यूस रेक्यूलिमिनेशन। नेक्स्ट क्या रहता है, in adult hydrocele typically go away within six month. ये हमारा हो गया ट्रीटमेंट हाइड्रोसील का। ये मतलब कैसे कॉज करता है, मतलब किस कंडीशन में हाइड्रोसील हो जाता है, तो बॉडी फ्लूइड जो हमारा मतलब कोई भी फ्लूइड वगैरह है, पानी वगैरह है, तो वो भर जाता है, स्टोर हो जाता है टेस्टिस में। तो इस वजह से क्या होता है, हाइड्रोसील की कंडीशन हो जाती है। और ये कितने टाइप से होते हैं, टू टाइप से, कम्युनिकेटिंग और नॉन कम्युनिकेटिंग। और भी अगर आपको कहीं रिलेटेड हाइड्रोसील टॉपिक आपको कोई भी कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you. Any question please ask on comment section. Please like, share and subscribe. Thank you.